नमस्कार, Lokbaat में आपका स्वागत है। मैं अनुराग सिंह। आज हम आ पहुंचे हैं मुंबई के गोरेगांव में प्रोफेसर करुणाशंकर उपाध्याय जी के आवास पर। जब हम यहाँ तक पहुंचे तो हमने सोचा क्यों ना एक ज़रूरी मुद्दे पर कुछ बातचीत की जाए, कुछ इस यात्रा को, इस चर्चा को सार्थक बनाया जाए, सफल बनाया जाए। हिंदी के जो एक बड़े कवि हुए, महाकवि गोस्वामी तुलसीदास, तो आलोचकों ने उन पर एक आरोप लगा के रखा कि उनकी जो दृष्टि है, नारी संबंधी दृष्टि, वह नारी निंदक दृष्टि है, वह नारी को एक नीचा दिखाने वाली दृष्टि है। और जो उनका कथन कहा जाता है कि ढोल गंवार शूद्र पशुनारी शकल ताड़ना के अधिकारी, मुझे लगता है कि Hindi Sahitya के आलोचकों द्वारा सबसे ज़्यादा कोट किए जाने वाला कथन है और इस कथन से लोगों ने नारी निंदक दृष्टिकोण निकाला है। आ, मैं प्रोफेसर करुणाशंकर उपाध्याय जी से यह जानना चाहूँगा कि आपका इस कथन के बारे में, आलोचकों के उस मत के बारे में आप क्या समझ रखते हैं, क्या आपका मत है?
देखिए, मैं आलोचकों के और विशेष करके कथावाचक पंडितों के मत से बिल्कुल असहमत हूँ।
हम्म।
कथावाचक पंडितों ने आलोचकों की तुलना में ज़्यादा इस चौपाई को प्रचारित प्रसारित किया।
जी।
किसी भी महाकाव्य में काव्य शास्त्र का सामान्य सा नियम है कि जो सतपात्र होते हैं वह जो बात कहते हैं वह कवि के चिंतन की प्रतिष्ठा होती है, उसके दृष्टि की प्रतिष्ठा होती है।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन जो बात खलनायक करते हैं, खल पात्र करते हैं, ऐसा माना जाता है कि कवि उसका विरोध करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो चौपाई आपने अभी उद्धृत की, यह चौपाई समुद्र कहता है।
हम्म। बिल्कुल।
गोस्वामी तुलसीदास का कोई भी सतपात्र, चाहे राम हो, भरत हो, वशिष्ठ हो, कोई भी नारी निंदा नहीं करता।
हम्म। हम्म।
नारी निंदा दो ही पात्रों द्वारा हुई है, एक समुद्र है, दूसरा रावण अवगुण सदा आठ रही करता है।
हम्म। हम्म।
बाकी सारे पात्र जो है नारी के प्रति अशेष सहानुभूति रखते हैं और बहुत रचनात्मक दृष्टिकोण रखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो उल्टे तुलसीदास को हिंदी का पहला नारीवादी कवि मानता हूँ क्योंकि नारी अधिकार की पहली बार किसी कवि ने हिंदी में वकालत की है तो वह स्वयं गोस्वामी तुलसीदास हैं।
जी। हम्म। हम्म।
आपको याद होगा कि जिस समय गोस्वामी तुलसीदास रचनारत थे उस समय अकबर के और जहांगीर के हरम में एक हज़ार से ज़्यादा बेगमें थीं।
हम्म। बिल्कुल।
वह बहुपत्नी प्रथा का निषेध करते हैं और दिखाना चाहते हैं कि दशरथ की दुर्दशा का कारण बहुपत्नी प्रथा है।
हम्म। हम्म।
अगर तीन रानियां नहीं होती, तीनों के बेटे नहीं होते, तो भरत को राजगद्दी और राम को वनवास वाला प्रश्न नहीं आता।
हम्म। जी।
इसी प्रकार से वह दूसरा उदाहरण देते हैं रावण का, और यह बताने का प्रयास करते हैं कि जो विश्व का सबसे शक्तिशाली सम्राट है, सबसे बड़े साम्राज्य का अधिपति है, उसका भी साम्राज्य और उसका भी पूरा वंश इसलिए नष्ट हो जाता है कि वह अनेक सुंदर पत्नियों के होते हुए दूसरे के पत्नी के प्रति आसक्त है।
हम्म। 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 हम्म।
तुलसी यह बताना चाहते हैं कि राम राज्य तभी आ सकता है जब लोग राम की तरह एक पत्नी व्रत का पालन करें, और इस प्रतिष्ठा के द्वारा ही उन्होंने राम राज्य की स्थापना की है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे कवि को नारी का, नारीवादी कवि कहना चाहिए, जो नारी अधिकार की वकालत कर रहा है उसको गलत दृष्टि से आलोचकों द्वारा उद्धृत किया जाता रहा है।
जी। तो सर, जब आप इस तरीके की बात कर रहे हैं तो आपको क्या नहीं लगता कि जो अभी का विमर्श चल रहा है उसकी पूरी की पूरी दिशा ही उलट जाएगी?
हाँ। निश्चित रूप से देखिए, आज जैसे हम आदिवासी नारी की भी बात करते हैं तो गीता में जो स्थान अर्जुन को दिया गया है, गीता का उपदेश कृष्ण जो है अर्जुन को देते हैं, तो वही स्थान गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में शबरी को दिया है।
हम्म। जी। देते हैं। हम्म। हम्म।
शबरी अगर आज की भाषा में हम कहें तो वह आदिवासी स्त्री है, जिसके आश्रम में, जिसकी कुटिया में स्वयं राम जाते हैं, उसके बेर खाते हैं, उसको नवधा भक्ति का उपदेश देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
नवधा भक्ति का उपदेश वह प्रिय हनुमान को भी नहीं देते, लक्ष्मण को भी नहीं देते, भरत को भी नहीं देते, सुग्रीव या विभीषण को भी नहीं देते।
जी।
नवधा भक्ति का उपदेश जो है इसको देते हैं शबरी को, और उसको प्रमाण पत्र भी देते हैं कि सकल प्रकार भगति दृढ़ तोरे, नौमह एकहु जाके होई, नारी पुरुष सचराचर कोई, सोई अतिशय प्रिय भामिनी मोरे, सकल प्रकार भगति दृढ़ तोरे।
हम्म। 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 जी। हम्म।
यानी इस प्रकार का प्रमाण पत्र वह शबरी को देते हैं।
हम्म।
तो जो व्यक्ति नारी के प्रति इतना उदात्त दृष्टिकोण रखता है, जो व्यक्ति स्वयं पार्वती के संबंध में उनकी मा, माता मैना से कहलवाता है कि कत विधि सृजी नारी जग माही, पराधीन सपने हो सुख नाही, नारी स्वाधीनता की चर्चा जो सबसे पहले करता है Hindi Sahitya के इतिहास में, उस कवि को नारी विरोधी कहना साहित्यिक विवेक का और आलोचनात्मक विवेक का सबसे बड़ा अपमान है।
हम्म। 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 सपने हो सुख नहीं। हम्म। जी, एक दो पंक्तियां और हैं जो लगातार कोट की जाती हैं, मैं चाहता हूं कि उस पर भी बात हो। लोग लगातार पंक्तियों को उठाते हैं कि विधि उन नारी हृदय गति जानी, एक ये पंक्ति तुलसीदास की लगातार कोट की जाती है।
हाँ। हाँ।
दूसरी एक और पंक्ति है कि नारी विवश नर सकल गोसाई, नाचे नर मरकट की नाई।
हाँ।
तो इन दो पंक्तियों को भी उठा करके तुलसीदास पर यह आरोप लगता है कि नारी को ऐसा बताया गया है कि ईश्वर भी उनके हृदय की गति नहीं जानता है, और प्रकारांतर से एक तरीके से तुलसीदास को नारी निंदक कहने की कोशिश की जाती है।
हाँ।
इन पंक्तियों पर आपका क्या मत है सर?
नहीं, ये मूल रूप से संस्कृत का श्लोक है, सूक्ति है कि त्रिया चरित्रस्य पुरुषस्य भाग्यम दैयो न जानात कुतापि मनुष्य।
जी। हम्म।
एक प्रकार से पहली पंक्ति उसका अनुवाद है।
जी।
दूसरी बात जो आपने कही है, नारी का जो कामिनी रूप है, उससे भक्ति काल के अधिकांश कवि जो है आतंकित रहे, क्योंकि वह भक्त थे, वह सन्यासी थे, संत थे।
हम्म। हम्म। जी।
तो तुलसीदास कामिनी रूप की चर्चा करते हैं, लेकिन तुलसीदास ने कबीर की तरह उस अर्थ में निंदा नहीं की कि नारी की झाई परत कवि अंधा होत भुजंग, इस प्रकार की शब्दावली का इस्तेमाल तुलसीदास नहीं करते हैं।
हम्म। जी।
जो नारी का कामनी रूप है, निश्चित रूप से वह पुरुषों को हर युग में नचाता रहा है और आज भी नचा रहा है, इसको लेकर किसी को ऐतराज नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म।
और यह तो एक प्रकार से महिला के सौंदर्य की स्वीकृति की बात है।
जी जी।
इसलिए तुलसीदास भी अंत में कहते हैं कि मृग नयनी को नयन सर को अस जाहि न लागी।
हम्म।
तो तुलसीदास स्वयं इस सत्य को स्वीकार करते हैं, यह नारी के सौंदर्य की प्रतिष्ठा का प्रश्न है।
जी।
इस दृष्टि से इसको देखना चाहिए।
ठीक है। आपने <clears throat> जो एक नई व्याख्या दी है तुलसीदास की जो नारी विषयक दृष्टिकोण को, वो मुझे लगता है कि एक नया जो आलोचकों के बीच एक नया मत है वो प्रस्तुत करेगी और इस पर हम एक नए तरीके से चीज़ों को सोच पाएंगे, रख पाएंगे। Lokbaat में आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल Lokbaat को ऐसे ही देखते रहें। जो आपको पसंद आ रहा है उसको लाइक करें, उस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी असहमतियाँ भी हो सकती हैं, उसको कमेंट में दर्ज कराएं, हम उसमें सुधार करने की पूरी कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।